दोस्तों आज की कहानी है बहू तुम्हारे लिए आज सब्जी नहीं बची। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। ईसा किचन में जोर जोर से चिल्ला रहे थे, सारे बच्चे इधर आओ, इस बाउल में से माँ का रसगुल्ला कहाँ गया, किसने खाया। रीसा छुट्टियों में बबलू और सिंकी दोनों बच्चों के साथ मायके आई हुई थी। पिंटू और स्वीटी दोनों उसकी भाभी के बच्चे हैं। बबलू मम्मी पिंटू ने खाया है, मैंने उसे मना किया था कि लास्ट पीस है, नानी के लिए रखा है, पर फिर भी माना नहीं, खाकर कोचिंग भाग गया। स्वीटी बुआ कोई फायदा नहीं है, माँ अक्सर अपनी चीज़ें उसे ही दे देती है, वह तो कई बार मम्मी के लिए भी नहीं छोड़ता, उसे आदत हो चुकी है। भाभी मेरी तो माँ सुनती नहीं, बोलती है मेरे प्यार के बीच कोई कुछ नहीं बोलेगा। सबकी आवाज़ सुनकर माँ किचन में आई। माँ क्या है भाई, इतना हंगामा क्यों मचा रखा है, बात क्या है? रीसा माँ अब इतनी भोली भी मत बनो, आप सब सुन रही थी। माँ हाँ तो ठीक है ना, क्या हो गया अगर मेरा रसगुल्ला पिंटू ने खा लिया, मैं तो वैसे भी बच्चों को दे देती हूँ, बच्चों के खाने से माँ का पेट तो अपने आप ही भर जाता, क्या फर्क पड़ता है एक रसगुल्ले से, और आ जाएंगे। रीसा माँ बात रसगुल्ले की नहीं है, बात आदत की है जो आप अनजाने में बिगाड़ रही है। ये बात मैंने भी मेरी सासू माँ से सीखी है। आप तो जानती हो हमारी पूरी 20 जनों की फैमिली है, कभी कोई चीज़ कम तो कभी कुछ ज़्यादा। अगर वहाँ सभी बच्चों की यही आदत होती है, सबसे लास्ट में हम बहुओं को नंबर आता और हमें तो आधी चीज़ कभी मिलती नहीं। मेरी सासू माँ ने सबकी आदत डाल रखी है, कोई भी जब एक्स्ट्रा मांगता है तो पहले पूछ लेता है ये ज़्यादा है या नहीं, अगर होता है तो सासू माँ दे देती है, वरना साफ ना कर देती है। जब मैं नई नई गई थी तो मुझ पे आप ही की आदत थी, कई बार अब अपना मन दबार त्याग कर देती थी। मैं सोचती थी क्या फ़र्क पड़ता है, मैं थोड़ा कम खा लूँगी और एक चीज़ नहीं खाई तो भी क्या हो जाएगा। मैं सबको झूठ बोल देती थी कि पढ़ाई पर। जब सासू माँ को पता चला तो उन्होंने मुझे समझाया, जितना सबको ज़रूरी है उतना तुम्हें भी ज़रूरी है। हम अनजाने में खुद ही अपनी अहमियत कम कर लेते, अपने बच्चों को अपने परिवार को ये सिखा देते कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
दूसरों का हक लेने में कोई बुरा नहीं है। परिवार और बच्चों की खुशी हमारी खुशी, यही बात पूरा परिवार टेकन फॉर ग्रांटेड लेना लगता है। धीरे धीरे ये बात जिंदगी के हर पहलू पर, हर विषय पर लागू होने लगती है और हम अपनी इच्छाओं का, अपनी ख्वाहिश का त्याग करते रहते, बलिदान करते रहते। हम भूल जाते कि हम भी इंसान हैं, भगवान नहीं। कहीं ना कहीं मन तो सभी का करता है। माँ, हमारे घर में पूरे 6 बच्चे और उनकी आदत हो चुकी है, घर में कोई भी चीज़ हो पहले वह बड़ों के बारे में सोचते। घर में कोई भी गेस्ट आता है तो हमें बच्चों को समझना नहीं पड़ता, वो खुद ही सब मैनेज कर लेते। भाभी माँ, ये मैं आपको समझाना चाहती हूँ, कभी कभी कोई प्यार से दे दिया तो अलग बात है, पर हमेशा ही। अब वो उसकी आदत बन चुकी, कोई बड़ी बात नहीं होगी। कल जब वह अपनी पत्नी के लिए भी ऐसा ही सोचेगा। माँ, इस नज़र से तो कभी मैंने सोचा ही नहीं। मुझे याद है तुम्हारी दादी हमेशा तुम्हारे पापा और दादाजी को ही सबसे ज़्यादा महत्व देती थी। जिस दिन बहुत टेस्टी सब्जी बनती थी उस दिन हम माँ के साथ अचार और रोटी खाते थे। हमारी थाली में सब्जी ना देखकर भी किसी को बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता था। बस इतना सा कहते थे, अच्छा तुम्हारे लिए आज सब्जी नहीं बची। जब नई नई थी तो बड़ा गुस्सा आता था, लगता था आज खाना ही नहीं खाऊंगी, पर ना जाने कब धीरे धीरे ये आदत बन गई। और देखो, यही आदत मैं अपनी बहू और बेटी को भी सिखा रही थी। सही है, ये छोटी छोटी बातें जीवन जीने के संस्कार ही बदल देती हैं। अनजाने में हम खुद ही हमारे बच्चों को गलत सिखाते, फिर बड़े होकर जब वो गलत करते हैं तो उनको स्वार्थी करने लगते। भाभी माँ, बचपन से बच्चों को ये सिखाना जरूरी है कि जैसे बड़े उनके विषय में सोचते वो भी बड़ों के विषय सोचते। हंसते हुए जब कोई ध्यान रखे तो हमें मना नहीं करना चाहिए। बात सुनकर सब हंसने लगे। माँ, आने दो सबको घर, आज से घर की नई कहीं नियम बदलेंगे। दोस्तों, छोटी छोटी बातें हमारे व्यक्ति और चरित्र का निर्माण करती है। जब बचपन से ही बच्चों को सभी का ध्यान रखना सिखाते हैं तो वे बड़ी होकर घर ही नहीं समाज का, राष्ट्र का भी ख्याल रखते।